इस वक्त पशिम मंगाल के न्यू जल्पाई गुड़ी से एक बड़ी खबर आ रही है जहां पशिम मंगाल के न्यू जल्पाई गुड़ी में एक बड़ा ट्रीन हाथसा हुआ है एक मालगाडी ने सियालदा जाने वाली कंचन जंगा एक्सप्रेस को पीछे से टकर मारती है टकर लगने से कंचन जंगा एक्सप्रेस की कई बोग या पट्री से उतर गई है इस हाथसे में अब तक पांच लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 25 के घायल होने की अब तक खबर एक मालगाडी ने अगर तल्ला से सियालदा जा रही कंचन जंगा एक्सप्रेस को जैसे ही टकर मारी हर तरफ चीख और पुखार मच गई टकर लगने की वज़े से ट्रेन की कई बोग या पट्री से उतर गई दाजलिंग पुलिस के एडिशनल स्पी आभिशेक रॉय ने कह है कि इस दुरघटा में अब तक पाच लोगों की मौत हुई है जबकि 20 से 25 लोग खायल हुए है इस्तिती अभी बहुत गंभीर है ये घटा उस समय हुई है जब मालगारी ने पीछे से कंचन जंगा एक्सप्रेस को टकर बार दी नॉर्थ एस्ट फ्रंटेन रेलवे का कहन है कि उन्हें न्यू जल्पाई गूरी के रांगा पानी में ट्रेन हाथसे की खबर मिली हाथसे के बाद भारी बारिश के बीच मौके पर रहा देवा बचाओ कार्य जारी है इस हाथसे पर मुख्यमंत्री मम्ताम एनरजी ने दुख जताया है त्रिपुरा के मुख्यमंत्र मानिक साहा ने इस घटना पर कहा है कि मुझे अगर तल्ला से सियाल्दा जाने वाली कंचन जंगा एक्स्प्रेस के साथ न्यू जल्पाई गुडी में हुई दुरगटना के बारे में पता चला मालगारी की टकर में ट्रेन के डिब्बे पूरी तरह से छती ग्रस्त हुए है बचाओ कार्य जारी है राज्य सरकार सभी यात्रियों की सुरक्षा और बचाओ के लिए रेल प्रसासत से संपर्ग में है मैं घायलों को जल्द ठीक होने की कामना करता हूँ क्या कुछ कह रहे हैं स्पीस पूरे घट्टा पर आईए हम आप को सुरवाते हैं आगे का इंजिन है वहाँ पर गास कटर लगेगा अर्पे भी आगे हम लोग को कल पीस से आगे है ठीक है अभी तक जो हिशाब है पाँ हुआ है ठीक है और इतने लोग की मौत हुए पाच का मौत हुआ है अभी तक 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 त्विंटी फाइब तर्टी नियरली बट रस्कोइड देम विद्या लगेजेज इमोंग इखने अम लोग लोकल का एंबूलेंस भी अम लोग आरेंज कर चुके ठीक है वो जो पैसेंजर से हम लोग उन लोग को बाहर निकाल के एक यहाँ पर एक मदरसा में कैम भी सेट अप किया है वहाँ पर लेके जा रहे है और मुंबई पुने नागपूर मराटफडा असो का विदर्व राजिकिय सामाजिक सेक्षणिक शेत्राजो का क्रिडा सर्वस घडा मुडिक से विशलेशन पहाईलों विश्रू नका फाक्त देशों नती नीजवर झाल